Hello everyone, my name is Chandan Singh. So guys, word of the day का सीरीज है, एपिसोड है 52 और आज का जो वर्ड है दोस्तों, इसे हम कहते हैं inhibited. inhibited inhibited एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब है संकोची। कहने का मतलब है कि कोई व्यक्ति मतलब कुछ बोलने में, कुछ करने में बहुत ही संकोची रहता है, संकोच में रहता है, वो किसी मुद्दे पर बात नहीं कर सकता है, किसी के बारे में कुछ कहना है कह नहीं पाएगा, स्टेज पर आने में उसे संकोच है, उसे किसी के सामने बात करने में संकोच है, अपनी प्रॉब्लम रखने में संकोच है, डांस करने में संकोच है। तो जो हर सिचुएशन में खुद को संकोची महसूस करे वो inhibited है, वो व्यक्ति inhibited है। तो inhibited आप समझ गए, यानी कि अगर अंग्रेजों के हिसाब से देखें तो not confident enough to say और do what you want. आप जो चाहते हैं उसे करने में या कहने में आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं, इट मींस कि आप inhibited हैं। सिनोनिम्स की बात करें, शाई कह सकते हैं, बंदा शाई है यानी कि एक तरीके से inhibited है। रिजर्व्ड है, हालांकि रिजर्व्ड वो भी होता है कि अपने आप को बांध के रखता है बंदा, कुछ कहना नहीं चाहता, बट संकोची तो बिल्कुल संकोच है, उसे तो पता नहीं डर सा समाया हुआ है, वो inhibited होता है, बट रिजर्व चल जाता है। विड्रॉन का मतलब होता है कि एकदम अलग थलग है, हटा हुआ है। तो ये सिनोनिम्स में काम आते हैं, बट inhibited का आप इस्तेमाल कीजिए संकोची के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी चलता है ये, बॉलीवुड स्टार्स इसका इस्तेमाल करते हैं। चलिए एग्जाम्पल्स की बात करें तो यहाँ लिखा है कि I am not inhibited in front of the camera, यानी कि कैमरे के सामने मैं inhibited नहीं हूं, संकोची नहीं हूं, मुझे कोई डर नहीं है, मैं एकदम कॉन्फिडेंट हूं कैमरे के सामने। क्लियर है? She is so inhibited about discussing her problem, यानी कि अपनी प्रॉब्लम को अगर डिस्कस करने की बात आती है तो काफी inhibited है। तो she is so inhibited, वो काफी संकोची है। अबाउट किस बारे में, तो अबाउट प्रेपोजिशन के बाद आपको पता है वर्ब में आईएनजी लग जाता है, जिरंड आता है, तो अबाउट डिस्कसिंग हर प्रॉब्लम, अपने प्रॉब्लम को डिस्कस करने के बारे में वो काफी संकोची। तो आप संकोची है तो आप inhibited है, बस ऐसे याद कर लीजिए। कोई भी व्यक्ति अगर संकोची है वो inhibited है, यानी कि उसकी पर्सनैलिटी होगी, inhibited बंदा है, ऐसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, आई होप कि आपके समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, till then take care, keep practicing and have fun. अगर आप चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। Thank you guys.